So hello everyone, welcome back to Vanshika beauty world. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो, जिसके लिए आप काफ़ी टाइम से मुझे कमेंट करके पूछ रहे थे। तो आज मैं आपको बताऊंगी फेस पीलिंग करने का तरीका और फेस पीलिंग के क्या बेनिफिट हैं, ये भी मैं आप, आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो में एंड तक जुड़े रहना और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा देना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिए फेस पीलिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए आप, ये मेरा फेस है, इस पर अच्छी तरीके से आ, मतलब अभी मैंने कुछ भी नहीं लगा रखा है, बिल्कुल फेस को क्लीन कर लेना है और हेड कवर भी अप्लाई कर लेना है क्योंकि हमारे जो हेयर लाइन है वहीं तक बस हमें फेस पीलिंग करनी है। तो फेस का टेक्सचर आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा, और ये है रिका की ब्राज़ीलियन वैक्स जो कि सेंसिटिव एरियाज़ के लिए होती है, ठीक है। और इससे क्या है, एक तो फेस की टैनिंग अच्छी तरीके से रिमूव हो जाती है और जो हमारे हेयर की ग्रोथ है वो भी काफ़ी कम हो जाती है। मैंने अभी एक वीडियो अपलोड की है चैनल पर, रिका की लिपोसोल्यूबल और ब्राज़ीलियन वैक्स में क्या डिफरेंस होता है, तो उसी पे आप लोग कमेंट करके बोल रहे थे कि मैम ब्राज़ीलियन वैक्स कैसे करनी है वो बताइए। तो आज मैं आपके वो लेकर आ गई हूँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले फेस को अच्छी तरीके से क्लींस करने के बाद यहाँ पर मैंने coconut oil, coconut virgin oil यहाँ पर अप्लाई कर लिया है और जो एक्सेस ऑयल है उसे अच्छे तरीके से हमने टैप टैप करके वाइप ऑफ कर लिया है, ठीक है। ये गीला टिश्यू है मेरे पास, गीला कर लेना है थोड़ा सा टिश्यू को, और इससे अच्छी तरीके से जो हमने ऑयल लगाया है वो एक बार स्किन के अंदर चला जाएगा, तो जो एक्सेस ऑयल है उससे हमें अच्छी तरीके से वाइप ऑफ कर लेना है। ये है मेरे पास कोकोनट वर्जिन ऑयल और फेस पे यही अप्लाई करना है, कोई कोई भी ऑयल नहीं अप्लाई करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से अपनी एक स्ट्रिप बना लेनी है ब्राज़ीलियन वैक्स की। ये बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में होती है, जैसे ही हम इसे अप्लाई करते हैं थोड़ी सी सूख जाती है और इस टाइप की जो है एक स्ट्रिप की फॉर्म ले लेती है, देखिए। और इसको तरीक करने का तरीका भी यही है, जिस डायरेक्शन में हमारे बाल होते हैं उस डायरेक्शन में इसे अप्लाई करना है और उसके अपोजिट में हमें इसे पुल ऑफ कर देना है, उसे हटा देना है, ठीक है। देख सकते हैं आप कितनी अच्छी तरीके से टैन रिमूव हुआ है और जितने भी मेरे हेयर्स थे यहाँ पर, वैसे तो मेरे ज़्यादा हेयर है नहीं, बाकी जो रोएँ होते हैं हमारे फेस के ऊपर उसको भी अच्छी तरीके से रिमूव करता है, जिससे कि हमें एक बहुत ही क्लियर सी फील आती है। और इसी टाइप से जो है पहले जो है हम बिल्कुल थोड़े से हार्ड एरिया से स्टार्ट करेंगे। तो जो फॉरहेड होता है हमारा वो अच्छी खासी उस पर जो है स्किन होती है, ज़्यादा सेंसिटिव स्किन नहीं होती है फॉरहेड की। जो सेंसिटिव स्किन होती है ज़्यादातर लोगों में वो होती है गालों के पास, चिक्स पे और चिन पे, ठुड्डी के पास, ठीक है। तो वहाँ पर जो है अभी हम एंड में आएंगे। और एक बात भी आपको ध्यान रखनी है, अगर आप लोग गर्मी में ये जो है पीलिंग कर रहे हैं, इसे हम पीलिंग बोलते हैं, ठीक है, अगर आप गर्मी में कर रहे हैं तो पहले एसी वगैरह चला के आपको अपना जो टेम्परेचर है बॉडी का उसे अच्छी तरीके से कूल कर लेना है, ताकि जो है हमारे पोर्स अच्छी तरीके से ओपन हो जाएं और उसके अंदर जो भी हमारे बाल हैं, डर्ट है और टैन है वो अच्छी तरीके से रिमूव हो जाए। तो इसलिए जो है पीलिंग वगैरह हम फुल कूलिंग में करते हैं एसी वगैरह के साथ।
और हेयर लाइन भी देखिए, कई लोग अपने काफ़ी ऊँचा माथा करवाते हैं तो मैं तो अभी इतना ही सजेस्ट करती हूँ और मैं इतना ही करवाती हूँ। तो मैंने अभी इतने, इससे आगे जो है हेयर लाइन पे ये हेड कवर अप्लाई कर रखा है। और ये जो स्टिक है वुडन की, ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की है। और जो यहाँ पर ब्राज़ीलियन वैक्स है रीका की, ये मैंने टीटा से परचेज़ की है। अगर आप लोग भी परचेज़ करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और एक बात, अगर आप लोगों को वैक्स करनी है ब्राज़ीलियन वैक्स, तो आपको जो है वो वुडन की स्टिक से ही करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप उस नाइफ़ से करते हैं जो नॉर्मली हमारे पास वैक्सिंग नाइफ़ होता है, वो काफ़ी ज़्यादा जो है गर्म हो जाता है और सेंसिटिव स्किन पर हम लगा रहे हैं, अपने फेस की स्किन काफ़ी सेंसिटिव होती है, आप लोगों को पता ही है। तो अगर हम फेस की स्किन पे लगाएँगे तो चाकू जो है वो गर्म होगा, तो जितना हमारा फेस वैक्स से नहीं जलेगा वो चाकू से जल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पर वुडन की स्टिक यूज़ करते हैं। ऐसे ही नोज़ के आसपास भी अच्छे तरीके से देखिए कर लिया है। नोज़ के आसपास करना दो तीन बार हम इसलिए करते हैं ताकि जो ब्लैक हेड और वाइट हेड होते हैं नोज़ के साइड्स में, और काफ़ी लोगों के यहाँ पर जो है थोड़ा सा ब्लैक स्पॉट भी होता है, तो उसको भी जो है ये अच्छे तरीके से रिमूव कर देता है। यहाँ पर आप अभी एंड में देखिएगा मेरे फेस पर कितनी अच्छी सी शाइन आ जाएगी। अपर लिप्स की जहाँ हमारी डायरेक्शन है उस डायरेक्शन में हमें अपर लिप्स कर लेनी है। और हमें जो है इसे अप्लाई करने के बाद ज़्यादा देर तक जो है ठंडा होने नहीं देना है, क्योंकि एक बार हमें अप्लाई करके सीधा इसे हटाना ही होता है। अगर हम ज़्यादा देर तक इसे छोड़ देंगे लगी हुई तो क्या है ये टुकड़े टुकड़े होके निकलेगी और बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स में निकलेगी, जिससे कि हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है निकालने में। और जो हमारा कस्टमर होगा, क्लाइंट होगा, अगर उसके भी एक एक बाल खींचेंगे तो उसे भी काफ़ी दर्द होगा। तो इसलिए हमें बस इसे अप्लाई करना है और जैसे हम नॉर्मल वैक्स की स्ट्रिप्स के साथ करते हैं, अप्लाई करके बिल्कुल हटा देते हैं, उसी टाइप से इसमें भी करना होता है। तो अगर आपको ये वीडियो समझ में आ रही हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आती रहूँ। और कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। देख सकते हैं पूरी अपर लिप्स होने के बाद मैंने जो है चिन के आसपास भी कर लिया है। चिन के आसपास भी कई लोगों के यहाँ पर जो है वाइट हेड होते हैं। आपको भी इसी टाइप से अप्लाई करनी है और साथ के साथ ही इसे पुल आउट कर दे जाना है। और वैक्स का जो टेम्परेचर है वो भी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो हमारी फेस की स्किन होती है वो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होती है। इस पर अगर हम ज़्यादा गर्म चीज़ लगाएंगे तो हो सकता है हमारी स्किन भी पील ऑफ हो जाए, मतलब कि स्किन भी जो है जल के हमारी वैक्स स्ट्रिप के साथ ही आ जाए। इसलिए जो हमारे टेम्परेचर है वैक्स का वो बिल्कुल नॉर्मल रहना चाहिए, जो कि स्किन जो है अपना बर्दाश्त कर पाए।
इसी टाइप से जो है चिन वगैरह पे अच्छी तरीके से कर लेंगे। जो चीक्स की बारी है वो मैं बिल्कुल एंड में करूँगी क्योंकि जो चीक्स हैं यहाँ पर मेरे वो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है और आप लोगों को दिखने से ही पता चल रहे होंगे क्योंकि रेडनेस आ जाती है चिक्स पे मेरे काफ़ी जल्दी। तो इसलिए जो है चिक्स पे मैं बिल्कुल एंड में यूज़ करूँगी। अभी जो है चिक्स चिन पे और फॉरहेड पे ही यूज़ किया है। नेक पे भी कर देंगे क्योंकि नेक पे भी बाल होते हैं और टैनिंग होती है। देख सकते हैं अब बारी आ गई है मेरे चिक्स की। सबसे पहले जो है हमारे हेयर के ईयर के आसपास जो हेयर है यहाँ पर, देखिए इसको हम अप्लाई करेंगे। थोड़ी सी थिक लेयर अप्लाई करनी है यहाँ पर और बिल्कुल स्ट्रिप्स की, स्ट्रिप्स बनाकर इसको अच्छी तरीके से पुल आउट कर देना है। अगर हम बिल्कुल तेज़ी से इसे खींचेंगे तो कस्टमर के हमारे दर्द नहीं होगा, बट अगर हम रुक रुक के खींचेंगे तो उतना ही ज़्यादा पेनफुल रहेगा ये। तो आपको जो है वैक्स करने का ये भी तरीका आना चाहिए। अगर वैक्स करने का ये तरीका आता है तो आप पीलिंग आराम से कर लेंगे। देख सकते हैं अब मैं पहले चिक्स का कर रही हूँ अच्छी तरीके से। जॉ लाइन के आसपास भी कर देंगे। बाल तो जो है हमारे पूरे फेस पर ही होते हैं और मैं, मैंने ये बात भी देखी है कस्टमर्स के रिव्यू में जो है ये बात देखी है कि जितना हम इसे कराएंगे उतनी ज़्यादा जो है ग्रोथ हमारी, थोड़ा सा ग्रोथ का जो टाइम है वो स्लो हो जाता है, मतलब ग्रोथ जो है धीरे धीरे आती है, उत-, उस स्पीड से नहीं आती जितने हमारे पहले जो है फेस पे बाल आते थे। तो इसलिए मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी अगर आपके नियर में फेस पीलिंग होती है तो आप लोग ज़रूर करवाइए और किसी अच्छे प्रोफेशनल से ही करवाइएगा क्योंकि ये फेस का मामला है, आप लोग हर किसी को अपने फेस को इस टाइप से कुछ भी करने नहीं दे सकते। और अगर आप लोगों के आसपास ये नहीं होती है तो आप लोग मेरा कॉन्टैक्ट नंबर या फिर आप मुझे कमेंट करके भी हमारे सैलून में आके इसे करवा सकते हैं। प्राइस जो है इसका काफ़ी अफोर्डेबल मिनिमम रहने वाला है, अंडर 500 ही आपकी हो जाएगी। और आप रिज़ल्ट जो है इसका अभी बिल्कुल एंड में देखना और कितना अच्छा है हो गया है फेस का टेक्सचर और बिल्कुल स्मूथ स्किन लगती है यहाँ पर, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं मेरे फेस पर जो है उतने बाल नहीं हैं जितने नॉर्मली होते हैं, क्योंकि मैं भी काफ़ी टाइम से ये पीलिंग करा रही हूँ। इससे क्या है मेरे बालों की ग्रोथ भी काफ़ी कम हो गई है और काफ़ी काफ़ी दिनों में मेरे बाल आते हैं फेस के, तो इसलिए हमें इतना जो है नोटिस नहीं होता कि मेरे फेस पे बाल भी हैं, क्योंकि अब बहुत कम बाल जो है फेस पर आते हैं। धीरे धीरे जब मैंने इसको कराना शुरू किया, पहले मेरी स्किन पर बहुत सारे जो है फेशियल हेयर आते थे। ठीक है, देख सकते हैं आप अच्छी तरीके से हो गई है। मैंने जो है चिक्स के ऊपर अभी इसको नहीं लिया है क्योंकि चिक्स मेरे सेंसिटिव हैं। और पूरी होने के बाद यहाँ पर जो है कोकोनट ऑयल मैंने अप्लाई कर देंगे फेस पर, जिससे कि जो थोड़ी थोड़ी इसके पार्टिकल्स रह गए हैं ना ये आराम से रिमूव हो जाएंगे। और अगर आप विदाउट कोकोनट ऑयल के करेंगे तो इसको रिमूव करने में काफ़ी दिक्कत भी आ सकती है। ठीक है, तो कोकोनट ऑयल से इसे रिमूव करना है अच्छी तरीके से।
छोटे छोटे पार्टिकल्स जो हैं वो रह जाते हैं, क्योंकि एक बार में सारे नहीं निकल पाते। और अच्छी तरीके से जो छोटे पार्टिकल्स हैं उनको रिमूव करने के बाद गीले टिश्यू से टैप टैप करके एक्सेस ऑयल हम रिमूव कर देंगे। एक्सेस ऑयल रिमूव करने के बाद आप देख सकते हैं फेस पर कितनी अच्छी एक शाइन आ गई है और जो फेस का टेक्सचर है वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। स्किन जो है बिल्कुल हेल्दी सी लग रही है एकदम मतलब अगर हेयर वगैरह मेरे रिमूव हो गए हैं तो ऐसा लग रहा है ये नेचुरल ग्लो आ रहा है स्किन पर। और आप लोग ये कराएँगे पीलिंग और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने कुछ कराया है, क्योंकि सिर्फ हमारे जो है फेशियल हेयर ही रिमूव होते हैं इससे। पीलिंग से ये नहीं होता है कि स्किन निकल जाती है, कई ऐसे मिथ भी फैले हुए हैं ऐसे। पीलिंग का मतलब जो है कई लोगों को लगता है कि हमारी जो है स्किन पील करेंगे, मतलब स्किन को जो है हटाएँगे, तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आपने पूरा प्रोसेस जो है देख लिया है और पूरा जो है पीलिंग होने के बाद यहाँ पर आइस की जो है रोलिंग कर देंगे फेस के ऊपर, ताकि जितनी भी हमारी नर्व्स हैं, जितने भी हमारे ब्लड सेल्स हैं वो अपनी जगह पर चले जाएं, क्योंकि एकदम से हॉट पीलिंग अगर हमारे फेस पे लगती है तो थोड़ा सा जो है हॉटनेस आ जाती है फेस में और जो खून का सर्कुलेशन होता है वो भी तेज़ चलने लग जाता है इससे। तो इसलिए मैं तो आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगी आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और आप लोग कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट में बताना नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। तो यहाँ पर जो है रिज़ल्ट मैंने आपको अपने ऊपर ही दिखा दिया है, ताकि कुछ लोगों को जैसे कि बिलीव नहीं होता है कि सिर्फ पीलिंग कराने से इतना अच्छा ग्लो आ सकता है फेस पर, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो है।
और अभी आप आफ्टर बिफोर भी देख सकते हैं। यहाँ पर जो छोटी स्क्रीन पर है ये मेरा बिफोर का फेस है, पीलिंग होने से पहले का, और यहाँ पर बड़ी स्क्रीन पर जो है ये मेरा पीलिंग होने के बाद का फेस है। तो आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं। तो मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।